Jain Minority की जीटो लेडीज विंग की नेशनल कन्वीनर Mamata Surana की ओर से आप सभी को बहुत बहुत जय जिनेंद्र। जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में भी देखा होगा, सुना होगा कि हम Jain Minority के बारे में थोड़ी सी चर्चा शुरू किए थे ताकि लोगों को माइनॉरिटी के किस तरह से हम माइनॉरिटी में आए और किस तरह से हमें माइनॉरिटी का दर्जा मिला, इस बात की चर्चा हम पिछले एपिसोड में किए। और आज चलिए इसी चीज को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं फिर से और जानते हैं कि माइनॉरिटी में क्या-क्या चीजों की जरूरत होती है और किस तरह से माइनॉरिटी और Reservation दोनों अलग चीजें हैं। तो ये आपको पिछले एपिसोड से अच्छी तरह से समझ गया होगा कि जैन समाज को अल्पसंख्यक यानी माइनॉरिटी घोषित कराने के पीछे समाज को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा, संघर्ष करना पड़ा और उसके आधार पर आज जैन समाज केंद्र सरकार के द्वारा अल्पसंख्यक घोषित हुई है। और समाज को इसका पूरा पूरा लाभ उठाना चाहिए क्योंकि ये बहुत तकलीफों से हमें मिला है और ये बहुत लाभदायक योजना है क्योंकि इसमें हजारों रुपया या सैकड़ों रुपए की बात नहीं है बल्कि हजारों करोड़ रुपए की बात होती है। यदि हम ये सरकार के द्वारा ये निश्चित राशि हर अल्पसंख्यक समुदाय के लिए एक राशि निश्चित की जाती है, अगर हम उस राशि को नहीं लाभ ले सके, उस राशि को हम अपने जैन समाज के फायदे के लिए उपयोग में नहीं कर सके, तो ये जो पैसा है, ये जो धन राशि है, ये दूसरे अल्पसंख्यक समुदाय की हिस्से में चली जाती है और उनको दे दी जाती है। तो समझ लीजिए जैसे इस वर्ष अगर मान लो एक लाख एप्लीकेशन सरकार की तरफ से आ, कहा गया है कि एक लाख एप्लीकेशन आप लोगों के हम स्वीकार करेंगे, लेकिन हम लोगों को क्योंकि माइनॉरिटी के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है या उसका लाभ किस तरह से उठाएं ये जानकारी नहीं है, और हम क्या करते हैं तीस चालीस हजार ही एप्लीकेशन डालते हैं। तो जो बचे हुए साठ हजार एप्लीकेशन की जो धनराशि है वो जैन समाज को नहीं मिल करके दूसरे माइनॉरिटी समाज को चली जाती है। तो इस प्रकार से हम अपना ही नुकसान कर लेते हैं जानकारी के अभाव में। तो इसी अल्पसंख्यक या माइनॉरिटी की जानकारी के लिए आइए हम आपके साथ थोड़ी सी बातचीत करते हैं। सबसे पहले तो हम समझते हैं कि अल्पसंख्यक का मतलब क्या होता है। जैसा कि नाम से ही जाहिर है, अल्प यानी थोड़ा और संख्यक यानी संख्या में। दूसरों के मुकाबले में अगर हम संख्या में थोड़े हैं तो उसे अल्पसंख्यक बोलते हैं। तो कई लोगों को क्या होता है कि थोड़ी सी भ्रांति हो जाती है कि अच्छा अब हम लोग भी Reservation में आ गए हैं, जैसे कि हमारे लिए नौकरियां फिक्स हो गई है, अब कॉलेज वालों को तो हमको एडमिशन देना ही पड़ेगा, जैसे कि शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब वालों को तो मिलता ही मिलता है एडमिशन, चाहे मेडिकल हो चाहे इंजीनियर हो चाहे उनके कितने भी कम परसेंट हो तो उनको तो एडमिशन मिल जाता है, तो हम लोगों को भी अब मिलने लग जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं होता है।
अल्पसंख्यक हम हैं, जो कि हमें धर्म के आधार पर मिला है, और Reservation वो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब या पिछड़ी जाति होती हैं, जिनको कि Reservation का जो दर्जा है या लाभ है वो उनकी जाति के आधार पर मिला है। तो याद रखिए, अल्पसंख्यक धर्म के आधार पर हमें लाभ मिला है और Reservation जो है वो जाति के आधार पर होता है। चूंकि हम Minority में हैं तो सरकार द्वारा जितनी भी योजनाएं होती है, स्कीम होती है, जो भी लाभ होते हैं जो हमारे समाज में Minority की वजह से हमें मिलना चाहिए, उसके लिए कुछ ना कुछ नियम होते हैं, कानून होते हैं, उसका कोई ना कोई क्राइटेरिया होता है। जब हम उस क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, पूरा करते हैं, तभी हमें उसका लाभ मिलता है। लेकिन Reservation में ऐसा नहीं होता है, वो तो उस जात में पैदा हो गए इसी से उनको वो लाभ मिल जाता है। तो जो सरकारी नौकरियां होती है, जो शैक्षणिक संस्थान होते हैं सरकार के द्वारा संचालित, उसमें उनका एडमिशन, उनको नौकरियां फिक्स हो गई है, वो उनको मिलेगी ही मिलेगी। लेकिन हमारा ऐसा नहीं होता है, हमको कुछ एक नियम पूरे करने पड़ते हैं, कुछ एक क्राइटेरिया जो सरकार के द्वारा निश्चित किए गए हैं वो पूरे करने पड़ते हैं, तभी जा करके हमें Minority का लाभ मिलता है। एक छोटी सी जानकारी मैं और दे दूं कि जो Reservation वाले होते हैं, जैसे शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब या ओबीसी लोग होते हैं, ओबीसी लोग होते हैं, तो जैसे शेड्यूल कास्ट का 17.5% Reservation किया हुआ है, उतना लाभ उनकी पब्लिक को मिलेगा ही मिलेगा। उसी तरह शेड्यूल ट्राइब जो होते हैं उनका भी 7% फिक्स है Reservation. और जो ओबीसी होते हैं, जो पिछड़ी जाति के, अन्य दूसरी जाति के होते हैं, उनका करीब करीब 22 से 23% फिक्स है। ऐसा टोटल मिलाकर अगर देखेंगे तो 100% में से 49.5% Reservation वालों के लिए फिक्स है। अब जो 50% बचे होते हैं पूरे भारत के निवासियों में, जितनी जनसंख्या नागरिक हैं हमारे, उसमें सिर्फ 50% जो बचे हैं उनका भी डिवीजन किया हुआ होता है, इतना परसेंट इनको, इनका परसेंट, इतना परसेंट इनको, तो उसमें जो अल्पसंख्यक को मिलता है वो बहुत ही कम परसेंट होता है, लेकिन फिर भी वो हमारे लिए फायदेमंद होता है। तो उस जो इतने छोटे परसेंट का भी अगर हमको लाभ उठाना है तो उसके लिए हमें कई चीज़ों की ज़रूरत होती है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ना कुछ क्राइटेरिया होता है, कुछ ना कुछ वो एक नियम बनाते हैं कि आप इस नियम को पहले पूरा करेंगे तो ही आपको लाभ मिलेगा। तो वो नियम क्या है? तो दो नियम तो हर तरह, हर जगह क्राइटेरिया दो ऐसे होते हैं जो हमें पूरा करना पड़ता है। एक तो होता है हमें Minority certificate और दूसरा होता है हमारा इनकम सर्टिफिकेट। ये दोनों चीज़ें जब हम गवर्नमेंट की तरफ से जो डिमांड है, जो क्राइटेरिया है वो पूरा करते हैं तो ही हमें Minority का लाभ मिलता है। अब Minority का सर्टिफिकेट ये कैसे हो, कहाँ से मिले, किस तरह हो?
ये इस बात का हम आपको अगले एपिसोड में आपसे चर्चा करेंगे, लेकिन आप ये जानिए कि Minority certificate किन किन बातों के लिए ज़रूरी होता है। जो माइनॉरिटी का सर्टिफिकेट होता है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है, जिसका उपयोग यदि हमको फीस में कंसेशन चाहिए या हमको पेंशन चाहिए या स्कूल में अगर हमको एडमिशन चाहिए या कहीं अगर हमको किसी चीज़ के लिए आवेदन एप्लीकेशन करना है तो हमें अल्पसंख्यक प्रमाण पत्र यानी Minority certificate लगाना पड़ता है। आप इस बात को अच्छी तरह से समझ लीजिए कि Minority certificate Caste certificate नहीं है। Minority certificate और Reservation का सर्टिफिकेट, जो Caste certificate होता है, वो दोनों बहुत अलग चीज है। हाँ, आप Minority certificate को रिलीजन सर्टिफिकेट बोल सकते हैं, जो धर्म के आधार पर हमारा सर्टिफिकेट होता है, लेकिन जो Reservation certificate या Caste certificate होता है वो अनुसूचित जनजाति और शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब या ओबीसी के लिए होता है। तो ये दोनों बहुत अलग अलग चीज होती है। तो उसको हम जाति प्रमाण पत्र बोलते हैं और इसको अल्पसंख्यक प्रमाण पत्र बोलते हैं। जो माइनॉरिटी का होता है उसे अल्पसंख्यक प्रमाण पत्र बोलते हैं, और जो जात के आधार पर मिलता है, जैसा शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब को मिलता है, उसे जाति प्रमाण पत्र बोलते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे समाज में ऐसा बात करते हैं कि अरे मेरा Caste certificate नहीं बना है, अभी Caste certificate बनाना है। हम Caste certificate नहीं बनाते हैं, हम रिलीजन सर्टिफिकेट बनाते हैं या Minority certificate बनाते हैं। जैसे कि और भी अल्पसंख्यक समुदाय हैं जिसमें सिख, जैन, पारसी, ईसाई, बौद्ध बौद्ध ये सब आते हैं। इन सबको जो कास्ट, जो Minority certificate है वो अल्पसंख्यक मामले का जो मंत्रालय होता है या तो वहां से जारी किया जाता है और या फिर इसका एक अलग प्रोसेस होता है जिसे हम अगले एपिसोड में आपसे चर्चा करेंगे। ये मैंने सिर्फ इसलिए बताया कि एक जो अपने कंफ्यूजन होता है कि Caste certificate यानी जाति प्रमाण पत्र वो ही क्या माइनॉरिटी का सर्टिफिकेट है, वो नहीं है। जाति प्रमाण पत्र एक आधिकारिक दस्तावेज होता है जो ये बताता है कि एक व्यक्ति समाज के एक विशेष जाति में पैदा हुआ है या वो विशेष जाति से संबंधित है। तो जाति प्रमाण पत्र उन व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है जो अनुसूचित जाति के होते हैं, अनुसूचित जनजाति के होते हैं या पिछड़े वर्गों से संबंधित होते हैं। तो ये हमारे भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन में, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इस बात का अच्छी तरह से उल्लेख किया हुआ है। तो यही जो थोड़ा सा डिफरेंस था वो आज मुझे इस एपिसोड में आपसे चर्चा करनी थी, ताकि आपके मन में माइनॉरिटी और Reservation इन दोनों चीजों का अंतर समझ में आ जाए और अच्छी तरह से समझ लें कि हम माइनॉरिटी में आ गए हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हमारे लिए हर जगह पर सीट रिजर्व हो गई है। अब हम जाएंगे तो हमको इंजीनियरिंग में वो एडमिशन देंगे ही देंगे, मेडिकल में एडमिशन उनको देना ही पड़ेगा, चाहे हमारा 20 परसेंट आए चाहे 30 परसेंट आए। नहीं, ये हम माइनॉरिटी वालों के लिए नहीं है।
ये अनुसूचित जाति, जनजाति यानी शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब या जो ओबीसी पिछड़ा वर्ग होता है, ये उन लोगों के लिए है। तो ये दोनों में अंतर आपको समझ आ गया। अब मैं समझती हूँ कि ज़रूर आपके दिमाग में ये क्लियर हो गया होगा। और नेक्स्ट एपिसोड में हम जो तीसरा एपिसोड हमारा निकलेगा उसमें हम बात करेंगे कि Minority certificate किस तरह से हासिल कर सकते हैं और इसके लिए क्या-क्या प्रावधान है अगर हमें Minority certificate हासिल करना है, और उसका कहाँ-कहाँ उपयोग होता है और उसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो नेक्स्ट एपिसोड में हम Minority certificate या रिलीजन सर्टिफिकेट इसी बारे में हम बातें करेंगे, चर्चा करेंगे। तब तक के लिए Mamata Surana को इजाज़त दीजिए। धन्यवाद।